तो फ्रेंड, गर्मियों का मौसम चल रहा है और ऐसी गर्मी में अगर कुछ ठंडा ठंडा खाने को मिल जाए तो मज़ा आ जाए। तो आज मैं आपके साथ में ऐसी ही ठंडी ठंडी मैंगो की रेसिपी शेयर करूँगी, जो खाने में तो टेस्ट है ही, बनाने में भी इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। दो मिनट में ये रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी। बच्चों से लेकर बड़ों तक ये रेसिपी सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। तो फिर Mittal Ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मैंगो का यूज़ कर रही हूँ। ये एकदम पके हुए आम हैं, मीठे आम हैं, इसी तरह के आम को आपको यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पर दो आम ले लिए, अच्छे से इसको मैंने वॉश कर लिया था। अभी हम इसका जो है वो छिलका निकाल लेंगे। तो देखिए आम का छिलका मैंने यहाँ पर निकाल दिया है। अभी हम इसको करेंगे कट। तो मैंने एक आम ले लिया है, इसको हम बारीक बारीक टुकड़े कट लगाएंगे और इस तरह से कट लगाने के बाद हम इसको जो है बारीक बारीक टुकड़ों में कट कर लेंगे। ये रेसिपी फ्रेंड्स एक बार आप इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए इस तरह से इस मैंगो को हम यहाँ पर छोटे छोटे पीस कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर बड़े पीस भी कर सकते हैं। तो देखिए एक आम को मैंने यहाँ पर छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। दूसरा जो हमारा आम है हम उसको थोड़े से बड़े टुकड़े में कट कर लेंगे, क्योंकि हम इसका जो है पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। इसको इस तरह से बड़े टुकड़े में काटने के बाद मिक्सिंग में, मिक्सी के जार में डाल देंगे। पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और इसका जो है हम पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए जो हमने बारीक टुकड़ों में मैंगो को काटा है उसको हम साइड में रख देंगे और जो बड़े टुकड़े में आम को काटा है उसको हम मिक्सी के जार में डालकर अच्छे से इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार कर देंगे। तो ये देखिए दोनों ही तरह के मैंगो जो है हमारे यहाँ पर बन के रेडी हो चुके हैं। तो हम चलते हैं अभी गैस की तरफ। तो गैस के ऊपर मैंने यहाँ पर थोड़ी सी भारी तले की कढ़ाई मैंने यहाँ पर रख दी है। इसके अंदर डालेंगे दूध। तो मैंने यहाँ पर उबला हुआ पहले से ठंडा दूध लिया है। आप चाहे तो बिना उबाले भी दूध का यूज़ कर सकते हैं। फुल फैट दूध मेरे पास आज नहीं है तो आप फुल फैट दूध का भी यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो दूध को हम यहाँ पर गर्म करने के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ हम एक और तैयारी कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी ले ली है और इसके अंदर डालेंगे हम कस्टर्ड पाउडर। तो मैंने यहाँ पर आधी आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर का यूज़ किया है। अगर आप ज़्यादा थिक चाहते हैं तो थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर और डाल सकते हैं। थोड़ा सा दूध मैंने यहाँ पर बचा के रखा था तो वो दूध यहाँ पर डाल देंगे और अच्छे से इसका एक घोल बनाकर तैयार करेंगे। लम्स नहीं होना चाहिए इसके अंदर। तो दूसरी तरफ देखिए हमारा दूध भी जो है वो उबाल आना स्टार्ट हो चुका है। बस हमें जस्ट जो है इसके अंदर एक उबाल लाना है। तो ये देखिए उबाल इसके अंदर आ चुका है। अभी हम डालेंगे इसके अंदर बूरा खांड। तो फ्रेंड इसकी एक ख़ास बात मैं आपको बताऊं तो आज इसके अंदर हम जो है वो चीनी का यूज़ नहीं कर रहे हैं। चीनी हमारी सेहत के लिए ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। तो इसी तरह से बूरा खांड का यूज़ कर सकते हैं, आप मिश्री का यूज़ कर सकते हैं। तो अभी देखिए दूध में जो है फिर से उबाल आ चुका है और फिर से उबाल आने के बाद जो हमने कस्टर्ड दूध जो है वो बना के रखा था वो एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद धीरे धीरे इसके अंदर दूध के अंदर डाल देंगे और दूध को हमें लगातार कंटिन्यू चलाते रहना है। इसके अंदर कोई भी गुठली वगैरह नहीं होनी चाहिए।
और तो इसी तरह से लगातार चलाते हुए हम इसको दो से तीन मिनट तक यहाँ पर अच्छे से पकाएंगे। गैस की फ्लेम हमारी मीडियम टू हाई पर रहेगी। तो ये आप देख सकते हैं कि अच्छे से दूध जो है फिर से उबाल आ चुका है और दो से तीन मिनट जो है पकाते हुए मुझे यहाँ पर हो चुके हैं। तो अभी हम यहाँ पर दूध जो है हल्का सा गाढ़ा भी हो चुका है। तो अभी हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इस दूध को जो है हम यहाँ पर ठंडा होने देंगे। थोड़ी देर आप इसको चलाते रहे, इसके अंदर कोई भी लम्स नहीं बनना चाहिए। तो ये देखिए अभी मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है, इसको ठंडे होने देंगे। थोड़ी देर हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये कस्टर्ड जो है वो ठंडा हो जाए। तो ये देखिए कस्टर्ड वाला दूध देखिए हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अभी हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कांच का बाउल ले लिया है, इसके अंदर सारा कस्टर्ड डाल देंगे। और अभी हमने जो मैंगो का पेस्ट बना के तैयार किया था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। तो ये देखिए आप कलर देख सकते हैं फ्रेंड कि कितना प्यारा जो हमारे मैंगो का कलर भी आया है, क्योंकि हमने अच्छा पका हुआ मैंगो यूज़ किया था और चीनी भी हमने इसके अंदर बहुत ही कम यूज़ की है। अभी हम सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हम इस कस्टर्ड, mango custard को एक घंटे के लिए फ्रिज में अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये ठंडी ठंडी ही अच्छा लगता है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा टेस्ट लगेगा। तो ये देखिए पूरा एक घंटा हो चुका है और एक घंटे के बाद देखिए कितना प्यारा कलर आया है और mango custard देखिए हमारा बनके रेडी हो चुका है। अभी जो हमने टुकड़े में आम काटा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। तो थोड़ा सा आम जो है मैं पीछे यहाँ पर बचा दूँगी गार्निश के लिए, तो बाकी का पूरा आम इसके अंदर डाल दिया है। अभी मैंने यहाँ पर थोड़े से पिस्ते जो टुकड़े में काट दिए थे वो इसके ऊपर डाल देंगे। ये दिखने में अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। अगर आप ऑप्शनल है नहीं डाले तो भी चल जाएगा। यहाँ पर देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से कर देंगे मिक्स। अभी हमने यहाँ पर दो कटोरियाँ ले ली हैं, तो कस्टर्ड को हम यहाँ पर सर्व कर देते हैं। तो ये ठंडा ठंडा mango custard बहुत टेस्ट बना है फ्रेंड, एक बार आप इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिए। जो हमने मैंगो बचा के रखा था वो इसके ऊपर डाल देंगे और जो पिस्ता हमने काट के रखा था वो भी उसके ऊपर डाल देंगे। तो बच्चे हुए या बड़े, एक बार आप इस तरह से बनाएं, सभी को खिलाएं, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो फिर आज का वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे और अपना ध्यान रखें।